तो कहानी शुरू हुआ दो दिन पहले, जब एक लड़की एक CAB DRIVER को बिना गलती के मारते हैं, वो भी ट्रैफिक में सारे लोग के सामने। तो यहाँ पे भी मैंने CCTV फुटेज ऑन कर लिया ताकि सबको दूध का दूध और पानी का पानी पता चल जाएगा। तो यहाँ पे देखो लड़की कैसे उस ड्राइवर से मोबाइल छीन रहा है, ठीक है। अब उसका डोर खोल दिया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ड्राइवर भी अपना जो रेड सिग्नल के उस पार भी नहीं गया है, ठीक है, वो भी अपना सही रास्ते पे। अब उस लड़की ने उसका मोबाइल लिया, नीचे एक बार फेंका, ठीक है। अब उस मोबाइल को दोबारा उठने उठाने के लिए जाएगा, ठीक है। देखो यहाँ पे फिर से वो वो वाला मोबाइल उठाया, फिर से उसको नीचे पटक दिया, फिर से उसको उसके गाड़ी के ऊपर पटक दिया। मतलब कि समझ सकते हो लड़की का गुस्सा कितना है। अब वो देखो उसका कलर पकड़ रहा है, वो जो CAB DRIVER वाला का कलर पकड़ रहा है और इसको मतलब कि बहुत मार रहा है। यहाँ पे सारे लोग देख रहे हैं, कोई नहीं मतलब कोई बीच में आके जो झगड़ा को नहीं अटका रहा है। देखो सारे के सारे लड़के देख रहे हैं एंड सिर्फ लड़के नहीं, यहाँ पे साइड में एक पुलिस वाला है, ठीक है। यहाँ पे जो बैरिकेड है उसके साइड में एक पुलिस वाला है, ठीक है। वो भी वो भी पुलिस वाला भी देख रहा है, कोई कुछ नहीं बोल रहा है, राइट। अब देखो उसका और एक शीशा तोड़ दिया, ठीक है। मतलब कि गाली तो इतना बक रहा था, सोचो ही मत क्या ही गाली बक रहा था, बिकॉज ये लड़की है, ठीक है। तो यार मैं देखो यार <clears throat> अब एक CAB DRIVER वाला बाहर निकलता है और अपना टूटा हुआ मोबाइल उठाता है और बोलता है कि आप मेरी गलती क्या है। देखो यहाँ पे एक जो सिक्को क्या, तो यहाँ पे भी ट्रैफिक वाला देखो यहाँ पे ट्रैफिक वाला भी गलती थोड़ा वो जो झगड़ा को सुलझाने की कोशिश करता है, बट लड़की नहीं मान रहा है। देखो यार वो लड़का होकर चुप रह रहा है क्योंकि लड़कों को पता है उसकी औकात क्या है। किसी की लड़की के ऊपर अगर वो गलती से भी हाथ उठा देगा उसके ऊपर डबल केस हो जाएगा, ठीक है। तो वो साइलेंट रहते हैं। यहाँ पे देखो लड़की क्या कर रही है, मतलब कि देखो यार कितने सारे लोग देख रहे हैं एंड बीच।
मैं कृष्णा नगर थाने से अपने घर के लिए जा रहा था। आलमबाग नहरिया चौराहे पे ग्रीन लाइट थी। उसके बाद मैंने गाड़ी थोड़ी आगे बढ़ाई, ट्रैफिक बहुत था, फिर रेड लाइट हो गई। यातायात का पालन करते हुए मैंने अपनी गाड़ी को रोक दिया। राइट साइड से महिला एक क्रॉस कर रही थी ग्रीन लाइट पे। क्रॉस करने के बाद फिर वो वापस मुड़ के आई। उसने मेरे गाड़ी से मोबाइल निकाला, तोड़ दिया। जब तक मैं बाहर आया, मैंने उससे पूछा मेरी क्या गलती है, कुछ नहीं बोली।
अब सुनते हैं लड़की क्या कहती है, ठीक है। जब लड़की से पूछा गया आपको वहाँ पे किसी ने मारा, तो लड़की का आंसर क्या था सुनो यार।
सौ लोग होंगे
मतलब कि लड़की बोल रहा है वहाँ पे सौ लोग होंगे जो जिन्होंने इस लड़की को मारा।
और वो मुझे लथेड़ते हुए मारते हुए 300 मीटर लेके गए हैं, हड्डी भी तोड़। फिर ट्रैफिक लाइट को देख करके मैं जेब्रा क्रॉसिंग क्रॉस कर रही थी।
राइट साइड से महिला एक क्रॉस कर रही थी ग्रीन लाइट पे। हमने बोला साहब मेरी क्या गलती है, मुझे आप छोड़ दीजिए।
लेडीज़ का पक्ष लिया गया, उसकी रिपोर्ट लिखी, मगर मेरी कोई सुनवाई नहीं हुई।
लड़कियां हमेशा अपने विक्टिम कार्ड का फ़ायदा उठे, चाहे वो मित्रा हो गया, चाहे वो जोमेटो वाला का केस हो गया और in case of cab driver वाला, तो उनका एक बस एक आंसू पूरी दुनिया को जंग लड़ने के लिए भी खड़ा कर सकता। भाई क्या ही बताऊँ, क्या ही बताऊँ, किसी को कुछ भी नहीं दिखता है।
काफ़ी परेशान है जैसा कि आप देख रहे हैं और, और देख सकते हैं।
बस यार क्या ही बताऊँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, चैनल पर नया तो सब्सक्राइब करो एंड अपना ओपिनियन बताओ कमेंट में उस लड़की के साथ क्या किया जाए।